दिल्ली में जो है इस समय पत्रकारों में मैं आपको बताऊं कि कोई टेंशन नहीं है, कोई इस तरह का माहौल नहीं है कि तना तनी है, बहुत सब चिंतित हैं, सब लोग खुश हैं। और पत्रकार पत्रकारों का ये कहना है कि ये जो है एक तरीके से पत्रकारिता का स्वर्णिम काल है कि पत्रकार जो हैं वो इतना प्रभावी हैं कि वो जनता को, जनमानस को एक नैरेटिव क्रिएट कर सकते हैं, या पत्रकारों के कहने पर लोग वोट दे सकते हैं, या किसी के खिलाफ जा सकते हैं लोग।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
तो इस इसे एक एक तरीके से एक मानना यह है कि ये एक तरीके से इन्होंने इनकी स्वीकार्यता को ज्यादा और बढ़ाया है। अब ज्यादा लोग इन चीजों पे ध्यान दे रहे हैं। और आपको मैं बताऊं कि जो पंचमक्कार आप कहा करते हैं, उन पंच उन पंचमक्कारों में से अब किसी के भी पास जो है किसी चैनल की संपादकीय तो है नहीं।
हम्म। हम्म।
सबके सब ज्यादातर जो हैं वो ढक्कन हो चुके हैं, यूट्यूब पे आ चुके हैं। और देखिए ना, अभी तो यूट्यूबर्स को अब तो थोड़ा सा दूसरी तरह के माहौल में जा रहे हैं। अब तो लोकसभा चुनाव से पहले कई चैनल्स के कई पत्रकारों ने नौकरियां छोड़कर यूट्यूब चैनल बनाए हैं। आपने aaj tak पे देखा होगा, शुभंकर मिश्रा आता था, बहुत हैंडसम लड़का है और बड़े अच्छे वीडियो शॉर्ट्स वगैरह उसके बड़े वायरल होते थे। उसने अभी दो महीने पहले इस्तीफा दे दिया और उसके सब्सक्राइबर मिलियंस में पहुंच गए हैं। और अभी उसमें शोभित मिश्रा था वहां पे एनडीटीवी के मुंबई ब्यूरो में, उसने छोड़ दिया, उसने यूट्यूब चैनल बना लिया।
हम्म।
तो ये कोई अब ऐसा नहीं है कि पहले तो एक स्थिति ये थी कि जिन लोगों को लगता था कि साहब नौकरी नहीं चल पा रही, नौकरी करना मुश्किल है, वो जाके यूट्यूब पर आ जाते थे।
हम्म।
लेकिन अब तो एक इसमें होड़ मची हुई है कि साहब अब नौकरी बहुत हो गई, अब तो अपना चैनल ही बनाना है। और अपना चैनल, सैटेलाइट चैनल बनाना तो हर एक के बस के नहीं है कि साहब arnab goswami है, 200 करोड़ रुपए राजीव चंद्रशेखर ने दे दिए और अपना चैनल बना लिया, तो हर एक के बस की तो ऐसा है नहीं। वरना राजदीप सरदेसाई, sudhir chaudhary, इन्होंने भी चैनल बनाए होते, नौकरी क्यों करते aaj tak इंडिया टुडे में जाके? इनकी भी तो स्थिति यही थी।
नहीं तो हमारा तो है।
लल्लन टॉप वाले तो राजदीप का जितना मजाक बनवाते हैं, आप कभी उनका प्रोग्राम देखिए नेता नगरी, तो वो जो सौरभ द्विवेदी है वो तो राजदीप की जम के खिंचाई करता है कि आपको देखिए अब आपको आईटी सेल वाले आपको रगड़ेंगे कल, आप इस बात पे जो आपने आज यहाँ कह दी है। <laughs> खैर मुद्दे पर आते हैं। आपने जो ये जो ब्लैक लिस्ट वाला मामला उठाया है, मैंने आप लोगों ने इसे ब्लैक लिस्ट का नाम दिया है, मैंने तो इस पर कल जो वीडियो बनाया था मैंने तो उसे हिट लिस्ट कहा था। और वो हिट लिस्ट ऐसी नहीं कि वो निशाना मारने वाली जो हिट लिस्ट होती है, सुपर हिट होने वाली। rajat sharma का तो सीन ऐसा है कि जब ये नोटबंदी हुई थी अरुण जेटली के समय में, तो उसी समय इनकी खटपट हुई थी बीजेपी के साथ, और उसके बाद से इनकी पटरी बैठी नहीं है।
और अरुण जेटली के निधन के बाद जो है बीजेपी में कोई इन्हें पूछ नहीं रहा है। अरविंद केजरीवाल से इनकी बढ़िया सेटिंग हो चुकी है दिल्ली में। अक्सर आप अगर इन्हें, जो लोग इन्हें रेगुलर देखते हैं वो जानते हैं कि ये थोड़ा सा टिल्ट हो चुके हैं अरविंद केजरीवाल की तरफ।
हम्म।
और अभी पिछले दिनों इन्हें पार्लियामेंट सेशन के बाद इन्होंने अधीर रंजन चौधरी को आपकी अदालत में बुलाया।
हम्म।
अधीर रंजन चौधरी कौन इतने बड़े पब्लिक फिगर हैं या कोई इतने दिलचस्प नेता हैं कि लोग उन्हें आपकी अदालत में देखना चाहेगा।
तो उनको तो बोलना भी नहीं आता ठीक से।
बोलना आता नहीं है, वो ना बंगाली ढंग से बोलते, ना हिंदी ना इंग्लिश। तो वो एक कांग्रेस की तरफ और जो एंटी मोदी ब्रिगेड है सारी की सारी, उसकी तरफ जो अलाइन होने की कोशिश हो रही है, वो rajat sharma तो उस तरफ लगे हुए हैं। और देखिए इसमें जो ये लिस्ट है, इसमें एक नाम है, ये क्या नाम है, एक लड़की का नाम है प्राची पराशर। ये प्राची पराशर जो लड़की है ये india tv की एंकर है, वरना india tv में rajat sharma के अलावा दो तीन और भी बड़े फेमस एंकर हैं, उन, उनको तो इस लिस्ट में नहीं लिया गया। ये एक जिसे कहते हैं ना कि टोकन के रूप में, ये साहब कल सवाल उठेंगे कि rajat sharma के चैनल को क्यों नहीं ban किया गया या rajat sharma को क्यों नहीं ban किया गया। नवीका कुमार को अगर ban किया जाता है तो उसका मतलब पूरे टाइम्स नाउ को आपने ban कर दिया, अगर आप संपादक को ban कर रहे हैं।
हम्म।
आप अगर arnab goswami को ban कर रहे हैं तो इसका मतलब आप रिपब्लिक के जो प्रोग्राम है उनमें आप लोग नहीं जाएंगे, ये तो सीधा मैसेज है। लेकिन rajat sharma को जो इसमें जो छूट दी गई है, केवल प्राची पराशर जो बहुत ही अननोन एक किस्म की एक एंकर है, मैं तो जानता भी नहीं था, मैंने तो कल ढूंढा उन्हें कि कौन से चैनल की है, कौन है, तब पता लगा कि एक शो आता है शाम को, कोई डिबेट विबेट कराती है उसमें। तो ये rajat sharma का जो है थोड़ा सा उन्हें छूट दी गई है, एक थोड़ी सी विंडो क्रिएट की गई है, इसलिए rajat sharma ने कल रात के अपने शो में इस पे बोला भी।
हम्म।
rajat sharma ने इसकी आलोचना की कि ये बड़ा बुरा गलत समय आ गया है, पत्रकारों को ban किया जा रहा है।
हम्म।
अब वो पता नहीं उनके अंदर की छटपटाहट थी क्या थी कि साहब ये तो लिस्ट में मेरा नाम तो है नहीं, और मोदी जी कहेंगे तुम तो उनकी तरफ हो गए, <laughs> तो लिस्ट में नाम आया नहीं, हमें तो जो जिनका लिस्ट में नाम है हमें तो उनको टेक केयर करना है। <laughs> तो rajat sharma परेशान हो गए पूरी तरीके से। और बाकी आप सब लोग, आप इनके बारे में तो सब जानते ही हैं कि sudhir chaudhary हैं। इसमें जैसे कि गौरव सावंत का नाम है, गौरव सावंत जो है बेसिकली इंडिया टुडे का जो इंग्लिश का जो चैनल है उसके मुंबई ब्यूरो में है ये, और वहां पे बीजेपी शिवसेना की बीट देखते हैं और ये भी डिबेट्स में कई बार आते रहते हैं। तो इनका नाम इसमें क्यों दिया गया है मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ। और मेरा तो मानना है कि इनकी बजाय राहुल कंवल का नाम होना चाहिए था अगर देना ही था, था क्योंकि अक्सर मैंने देखा है कि राहुल कंवल और राजदीप सरदेसाई के बीच में जिस तरह की बहस होती है तो राजदीप सरदेसाई हमेशा कांग्रेस की तरफ रहते हैं और राहुल उनको काउंटर करते हैं। तो ये जो लिस्ट बनाई गई है ये कायदे से, मुझे एक पत्रकार दोस्त है मेरे, उनसे बात हो रही थी, उन्होंने कहा था कि हर्ष जी ये लिस्ट नहीं है, ये दरअसल एक धमकी देने का, जो जिसे कहते हैं ना गीदड़ भभकी टाइप का, ये उस तरह का एक प्रयास है कि ऐसा भी किया जा सकता है। अब इन पे तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा। अब देखिए आप sudhir chaudhary को इन्होंने ban किया, sudhir chaudhary का जो ब्लैक एंड व्हाइट शो आता है नौ बजे वाला, उसमें तो कोई गेस्ट आता ही नहीं है।
उसमें तो कोई डिबेट होती नहीं है।
हाँ, हाँ, हाँ।
उसमें तो उसका तो शो अपना होता है, अपनी रिसर्च का जो टीम है उसका दो चार स्टोरी लेते हैं दिन की, उसमें करते हैं। ज्यादा से ज्यादा sudhir chaudhary क्या करता है कि जो इनके कॉन्क्लेव वगैरह होते हैं इंडिया टुडे के, उसमें नेताओं नेताओं के इंटरव्यू लेते हैं।
हम्म।
अब उस उस कॉन्क्लेव को अवॉइड करना किसी भी, किसी के भी बस की बात नहीं है।
हम्म।
सभी को एक बेहतरीन मंच मिलता है अपनी बात कहने का। और जब चुनाव आते हैं तो सभी चैनल इस तरह के कॉन्क्लेव कराने लगे हैं। अब तो पहले तो इंडिया टुडे ने शुरुआत की थी, अब तो सभी चैनलों के ये शिखर सम्मेलन, मंथन, फलाना ढिकाना सब जगह होने लगे हैं। इवन स्टेट लेवल पर भी होने लगे हैं। स्टेट का चुनाव आ रहा है राजस्थान का तो वहां भी होगा, जयपुर में, छत्तीसगढ़ में होगा, रायपुर में, भोपाल में होगा, सब जगह करने लगे हैं, क्योंकि उससे टीआरपी मिलती है और चैनल को थोड़ा सा वहां से स्टेट से विज्ञापन मिल जाते हैं। तो अब ये, ये तो कोई कह नहीं सकता कि हम sudhir chaudhary को इंटरव्यू नहीं देंगे।
हम्म।
अब अगर राहुल गांधी कल किसी कॉन्क्लेव में आते हैं और sudhir chaudhary इंटरव्यू लेते हैं तो राहुल गांधी ऐसे नहीं कह सकते कि मैं sudhir chaudhary को इंटरव्यू नहीं दूंगा। तो ये लिस्ट जो है ये बेसिकली एक प्रेशर पॉलिटिक्स है, एक गीदड़ भपकी टाइप की है। और देखिए इस एक कायदे से इस indi alliance की चार बैठक हो चुकी है। अभी जो चौथी बैठक जिसके बाद ये लिस्ट आई है, ये भी एक अच्छी खासी बैठक हुई और उसमें सीट शेयरिंग पे भी बताया जाता है, बातचीत हुई।
हम्म।
इन चार बैठकों में से आप ये मुझे बताइए कि इन्होंने इन पत्रकारों की लिस्ट बनाने के अलावा क्या डिसीजन पे सहमति हुई है, आप बताइए कि इन्होंने कोई डिसीजन ऐसा लिया हो। तो जो इनके मीडी-, media वाला सेल है उसने ज्यादा तेजी से काम किया। अब देखिए उसमें जो पिछली ये जो, ये जो इसके समन्वयकों की जो लिस्ट बनी है, कोऑर्डिनेटर्स की जो सूची थी इनकी, इसमें चौदह नाम थे और उसमें ये तय हुआ था कि सीपीएम से एक और नाम होगा। सीपीएम से दूसरा नाम अब तक फाइनल नहीं हो पाया, दूसरी मीटिंग होली उसके बाद कोऑर्डिनेटर्स की। सेतुरा सीताराम येचुरी इस मीटिंग में आए नहीं, शरद पवार वाली मीटिंग में। अभिषेक बनर्जी जो है वो ईडी के सामने पेश हो रहे थे, वो इसलिए नहीं आए। तो इसमें तो जो इनकी मीटिंग जितनी हो रही है उसके बाद अब एक के बाद स्टेप बाय स्टेप जो चीजें हैं वो कमजोर ही होती जा रही हैं, तालमेल का अभाव साफ नजर आने लगा है। और ये media की जो लिस्ट इन्होंने जारी की है, इसमें आप जैसे हमने शुरुआत में भी चर्चा शुरू की थी अपनी, कि इससे तो इनको पत्रकारों को फायदा ही हुआ है। अब ये अदिति, अदिति त्यागी नाम की पत्रकार है, आप बताइए आपने कभी कोई प्रोग्राम देखा है अदिति त्यागी का?
हम्म।
सबसे एक नंबर पे नाम लिखा हुआ है इसका। पहले ये जी वगैरह में किसी चैनल में हुआ करती थी, अब उन्होंने नया, नया चैनल ज्वाइन कर लिया। आप बताइए कि अगर आपको सही मायने में आप कोई ढंग की लिस्ट बना रहे थे तो अब तो कायदे से आपको इसमें एनडीटीवी के पत्रकारों को भी ले लेना चाहिए था। arnab goswami का तो मैंने नाम इसलिए शुरू में भी लिया था कि arnab goswami और नविका कुमार तो संपादक हैं। एक तरीके से जो आप बात कह रहे हैं कि चैनल्स को ban करना चाहिए था, तो कायदे से वो तो चैनल को ban करने वाली ही एक पॉलिसी है। देखिए उनका हिंदी में नव भारत है, उसमें सुशांत सिन्हा को ले लिया इन्होंने, और इंग्लिश वाले में नविका कुमार को ले लिया, उधर arnab goswami को ले लिया, लेकिन रिपब्लिक वाले के जो हिंदी वाला है उसे नहीं लिया है किसी को।
तो इसमें ये कुछ नहीं है, ये सिर्फ एक दिखावा है, फेस सेविंग है। और एक तरीके से मेरा तो जो जानकारी है, जो पत्रकार मित्र मेरे बता रहे हैं दिल्ली में, तो उनका कहना है कि इसके पीछे जो ravish kumar और ये सब अभिसार शर्मा, इस तरह के जो यो लोग हैं, इन लोगों के द्वारा ये प्रपोज की गई लिस्ट है। इन लोगों ने इस लिस्ट को बनवाने में हेल्प की है। और आप देखिए दो तीन दिन से, कल कल भी ravish kumar ने भी वीडियो बनाया है और अजीत अंजुम ने तो अपने चैनल पर इस पर डिबेट, पवन खेड़ा को बुलाया और तीन दिन से लगे हुए हैं कि sudhir chaudhary में हिम्मत है तो मेरे इस सवाल का जवाब दे दें। वो लगातार इस पर वीडियो बना रहे हैं, इसको इस तरीके से बड़ा इशू बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि जैसे ये बहुत बड़ा तीर मार दिया है indi alliance ने। देखिए sudhir chaudhary का मैं आपको बताता हूं कि sudhir chaudhary की जो एंट्री aaj tak में हुई, aaj tak के जो news डायरेक्टर हैं सुप्रियो प्रसाद, उनकी मर्जी के खिलाफ हुई। सुप्रियो प्रसाद जो है आईआईएमसी के पास आउट हैं और sudhir chaudhary भी आईआईएमसी से पास आउट हैं और ravish kumar भी आईआईएमसी से निकले हुए लोग हैं। आईआईएमसी आपको पता ही है, आप तो जानकार आदमी हैं कि जेएनयू की और आईआईएमसी की दीवार एक ही है, एक दीवार है बीच में।
हम्म।
तो वामपंथियों का एक एक फैक्ट्री है, वहां से जितने भी वामपंथी पत्रकार निकलते हैं सब ये सौरभ द्विवेदी वगैरह सब जेएनयू वहीं से निकले हुए हुए हैं।
हम्म।
तो उसमें क्या था कि सुप्रियो प्रसाद जो है वो नहीं चाहते थे कि sudhir chaudhary की एंट्री हो। तो ये जो अजीत अंजुम, विनोद कापड़ी, ये सब जो एक गुट है दिल्ली में, इन्होंने sudhir chaudhary के खिलाफ खूब सारे ट्वीट किए। उसमें ट्वीट किए कि आखिरकार अरुण पुरी की ऐसी क्या मजबूरी है कि उन्हें sudhir chaudhary जैसे पत्रकार को अपने यहाँ पे रखना पड़ रहा है, जो इंडिया टुडे के मालिक है अरुण पुरी। अब देखिए अरुण पुरी उस पोजीशन में पहुंच चुके हैं कि उन्होंने खैर अपनी पत्रकारिता कर ली, एक मकाम बना लिया। अब वो क्या है, वो भी अपने दोनों हाथ में लड्डू रख के चलते हैं। जहां वो एक तरफ राजदीप सरदेसाई को रखे हुए हैं, वहीं दूसरी तरफ वो sudhir chaudhary को ले आए। वो सब बैलेंस बना के रखते हैं दोनों सब चीजों से। तो विनोद कापड़ी ने कुछ ट्वीट किए थे sudhir chaudhary के खिलाफ और सुप्रियो प्रसाद ने उनको लाइक किया था। वो उसको लेकर मैंने वीडियो भी बनाया था कि बताइए sudhir chaudhary के खिलाफ उसका news डायरेक्टर विनोद कापड़ी के ट्वीट को लाइक कर रहा है, जिसमें sudhir chaudhary को भला बुरा कहा जा रहा है। तो ये बहुत अंदरूनी चीजें चल रही हैं।
हम्म।
और इस sudhir chaudhary के खिलाफ जो केस हुआ है, इससे aaj tak में ही बहुत सारे लोग खुश हैं कि ठीक है फंसा। लेकिन वो है कि मामले तो एक तनाव की स्थिति तो बनी रहती है। जैसे ये अजीत अंजुम हैं, चित्रा त्रिपाठी हैं, एक वो एक मामले में फंस रहे हैं, बार बार इनकी पेशी होती है। अभी कुछ दिन पहले फिर भी हुई थी, जिसमें उन्होंने वो उसकी आइडेंटिफिकेशन किसी बच्चे की वो जाहिर कर दी थी अपनी, पुरानी मामला है, पाँच छह साल सात साल पुराना। तो उसमें बार बार ये जाते रहते हैं कोर्ट में, तो मतलब तलवार तो लटकी रहती है, टेंशन तो है ही।
तो देखिए ने, नेता लोग जो हैं ये तो बहुत सारे इन्हें तो आदत होती है इस तरह के मुकदमे लगातार लड़ते रहने की। लेकिन पत्रकार जो अपने एक सीमित दायरे में रह के एक नौकरी करता है अपना उसके लिए कोर्ट कचहरी और ये सब हैंडल करना आसान नहीं होता। और चैनल वाले इस मामले में कोई सपोर्ट करते नहीं है। आपको अपने जो संसाधन है उन्हीं से सब कुछ करना पड़ता है। वकील कीजिए, आप वहाँ जाइए पेशी पर अपना काम छोड़ के। ये कल जो लिस्ट आई है ना, इस लिस्ट आने के बाद से बहुत सारी चीजें हो गई है। वो जिनके बारे में बता रहा हूँ, उनके न्यूज डायरेक्टर हैं सुप्रियो प्रसाद, उन्होंने ट्वीट भी किया कल कि इस तरह से पत्रकारों को ban करने की जो परंपरा है बहुत गलत है, मैं इसकी आलोचना करता हूँ। अब तो सारी चीजें करनी है क्योंकि संस्थान से जुड़ा हुआ मामला है और उस आज तक वालों के चित्रा त्रिपाठी का भी नाम आया है उसमें। देखिए मुझे तो बड़ा आश्चर्य हुआ कि अंजना ओम कश्यप, श्वेता सिंह, इनका नाम नहीं आया, चित्रा त्रिपाठी का नाम आया। अदिति त्यागी, अमन चोपड़ा, अमीश देवगन, आनंद नरसिम्हन, arnab goswami, अशोक श्रीवास्तव, चित्रा त्रिपाठी, गौरव सावंत, नविका कुमार, प्राची पराशर, रूबिका लियाकत, शिव अरूर, sudhir chaudhary और सुशांत सिन्हा, इनके नाम है। तो उसमें आपने कोई गलत लिस्ट देखी है, उसमें श्वेता और अंजना ओम कश्यप के नाम नहीं है, इनके नाम नहीं है उसमें, तो इनका नाम आना चाहिए था। लेकिन अभी मुझे एक मित्र ने बताया कि आपको ध्यान होगा कि अभी चित्रा त्रिपाठी ने ग्रुप ट्वेंटी की जो मीटिंग हुई उसके लास्ट दिन एक छोटा सा वीडियो बड़ा वायरल हुआ। मोदी जी सारे media वालों को ऐसे वेव करते हुए जा रहे थे, तो चित्रा त्रिपाठी ने एक सवाल पूछ लिया मोदी जी से, अपना माइक ऐसे लगा के चलते चलते हुए ही, कि मोदी जी ग्रुप ट्वेंटी की मीटिंग इतनी सफल रही उसके बारे में कुछ कहना चाहेंगे? तो मोदी जी की आवाज आती है उधर से, धन्यवाद आपका। तो केवल वो चित्रा त्रिपाठी ने इस तरह से उस वीडियो को डाला कि मेरे सब, मैंने पूछा उनसे और उन्होंने मेरा धन्यवाद अदा किया। पत्रकारों में एक आदत होती है ये दिखाने की कि साहब देखिए मेरे उस पर अटेंशन दी, मेरे उस पर मोदी जी ने ध्यान दिया। तो मुझे लगता है कि ये चित्रा त्रिपाठी का नाम जो है उसी की वजह से जुड़ गया, जो लास्ट में उनका दो दिन पहले वीडियो आया है उसकी वजह से उसका नाम जोड़ दिया गया। बहरहाल अभी तो कुछ लोग ये भी कह रहे थे कि अभी एक लिस्ट और भी आएगी। मैंने कहा भाई अब तो जो भी लिस्ट आएगी वो सब हीरो ही बनने हैं, उनके तो बल्ले बल्ले होनी है। अब कितनी भी लिस्ट आप निकालते रहो इससे कोई फर्क तो पड़ने वाला है नहीं। देखते हैं इसमें क्या होता है। लेकिन वो बात जो हमने शुरू में की थी rajat sharma वाली, वो बिल्कुल सही बात है। और rajat sharma और राजीव शुक्ला, अनुराधा प्रसाद जो news 24 के मालिक हैं, ये सब लॉबी जो है ये इस बार indi alliance को सपोर्ट करने वाली है। ये बात इनकी सेटिंग हो चुकी है।
हम्म।
इसमें संदीप चौधरी जो है निकल गया था, वो एबीपी में चला गया था।
हम्म।
संदीप चौधरी भी पहले इनके साथ ही था, news 24 वालों के साथ।
हम्म।
देखिए एबीपी क्या है, आनंद बाजार पत्रिका ग्रुप जो है, ये वेस्ट बंगाल में तो ये ममता को सपोर्ट करते हैं, ये दिल्ली में प्रो बीजेपी हो जाते हैं। ये दोनों अलग हैं यहाँ इस मामले में इनका। ये वो कहते हैं ना दोनों हाथों में लड्डू रख के चलते हैं। वहां पे टेलीग्राफ जो है वो ममता के समर्थन में लिखता है, लेकिन यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे एबीपी जो है उसमें ज्यादातर प्रो मोदी उसका रवैया रहता है।
हम्म। हाँ।
ये तो है थोड़ा सा।
फ़र्क है इसमें। ये थोड़ा सा उसमें स्मार्टनेस दिखाते हैं अपनी।
अच्छा, अच्छा।
arnab goswami का थोड़ा सा अलग हिसाब किताब है। arnab goswami इन सबसे अलग थोड़ा सा इसलिए हो जाते हैं कि arnab goswami ने जो अपना सेंटर बनाया है वो नोएडा नहीं बनाया। arnab goswami मुंबई से सब कुछ कंडक्ट करते हैं और वो डायरेक्ट किसी के टच में रहते नहीं है यहाँ पे arnab goswami। उनका कंसेप्ट क्लियर है। ये जो अपने आईटी मिनिस्टर हैं राजीव चंद्रशेखर, ये इनका पैसा लगा हुआ है रिपब्लिक में। रिपब्लिक जो है इन्हीं के पैसे से, इन्हीं की फंडिंग से शुरुआत इसकी हुई थी और वो उनका शुरू, उनके बारे में सब लोग जानते हैं media में। वो तो शुरू में उनका एक पंगा हो गया था जब उद्धव ने उन्हें अरेस्ट करा दिया था, उस समय मामला चला था। वरना उसके बाद से arnab goswami जो है वो अब तो खुल के खेल रहे हैं, उन्हें कोई दिक्कत है नहीं। वहाँ बीजेपी की सरकार है, वहाँ कोई पंगा नहीं है उनके साथ, और यहाँ दिल्ली के लोगों के साथ उनका उठना बैठना उतना होता नहीं है। अभी देखिए ग्रुप ट्वेंटी का इतना बड़ा कार्यक्रम हुआ, arnab goswami तो दिल्ली आए नहीं, मुंबई से ही हैंडल करते रहे अपना सब कुछ। और वो कहते हैं कि ये जो मेरा मुंबई में बैठना है ये मेरे लिए फायदेमंद है कि मुझे दिल्ली का जो लुटियंस media है उसमें काउंट नहीं किया जाता, और यहाँ जिस तरह की बातें होती हैं, जिस तरह की यहाँ पॉलिटिक्स पत्रकारों में आपस में चलती है, उसमें मैं हिस्सा नहीं लेता हूँ। तो उनका तो एजेंडा क्लियर है अपना, arnab goswami वो इस सबसे अलग रखते हैं अपने आप। अभी तक जो चीजें सामने आई हैं उससे तो लगता नहीं है कि नतीजों पे इस पे कोई प्रभाव पड़ता है। लेकिन क्या है कि चुनाव के समय क्या होता है कि मैं आपको एक लोकल छोटे से किसी विधानसभा के चुनाव की बात बताऊं, उसमें जितने भी प्रत्याशी होते हैं वो सभी वहां लोकल लेवल पे अखबारों से अपनी सेटिंग कर लेते हैं। तो मैंने भी कई बार उनसे पूछा, मैंने कहा भाई तुम सब ये क्यों करते हो, इससे क्या फायदा है? तो उन्होंने कहा कि देखिए हम, हम हमारी एक वो है कि आप हमारे समर्थन में कुछ ना लिखें, हमारी इच्छा ही होती है कि हमारे खिलाफ कुछ छपना नहीं चाहिए चुनाव के समय, क्योंकि चुनाव के समय बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं कि आपको तो पता ही है कि इवन जो गांव ग्राम प्रधान के चुनाव होते हैं उसमें ही कहा जाता है कि अगर किसी की पूरी कुंडली निकलवा ली हो तो उसे चुनाव लड़वा दो, उसके पुराने खानदान के सारे पुराने रिकॉर्ड निकाल के लोग पब्लिक में रख देते हैं। तो कई दफा क्या होता है कि जो विधानसभा के चुनाव या लोकसभा के चुनाव होते हैं, इसमें सांसदों के खिलाफ उनकी फैमिली के लोग या उनके पर्सनल मैटर हैं जो वो इस तरह के ज्यादा हाईलाइट होने लगते हैं, तो वो थोड़ा सा उसकी वजह से उसका शर्म लिहाज करते हैं। वरना अब तो जहां तक चैनल्स की इनकी बात है, इनमें तो पैकेज की डील होती है बड़े पैमाने पर कि साहब आपको इतने करोड़ का दे दिया, आपको इतने करोड़ का दे दिया। तो उसमें क्या होता है कि जैसे आजकल सभी चल रहे हैं कि अशोक गहलोत विज्ञापन छपवा रहे हैं, इवन दिल्ली के सारे अखबारों में विज्ञापन छप रहे हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि यार ये कम से कम हमें अगर हमारे समर्थन में नहीं लिख सकते, कम से कम हमारे खिलाफ तो कुछ ना लिखें।
तो इससे कोई नैरेटिव या परसेप्शन कोई क्रिएट नहीं हो पाता। मैं नहीं मानता कि इससे कुछ फर्क पड़ता है, बस इतना होता है कि रोजाना अशोक गहलोत की या शिवराज सिंह चौहान की तस्वीरें छपती रहती हैं और उन्हें एक संतुष्टि रहती है कि हाँ हम media में हाईलाइट हो रहे हैं, वरना चुनाव के नतीजों पे इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता। मैं नहीं मानता इसे। 2014 के चुनाव में तो आपने सही कहा कि एक उस समय केवल सुभाष चंद्रा का जो नेटवर्क था जी news, ये केवल मोदी जी के साथ खुल के आ गया था शुरू में, क्योंकि जो सी डब्ल्यू जी वाला मामला चल रहा था, कॉमनवेल्थ गेम्स वाला, उसे लेकर इन लोगों ने बहुत स्टोरियां दिखाई थी। इवन जाके वहां खेल गांव की के हिसाब ये देखे यहाँ पे ये घटिया काम हुआ है ये, और केवल ये एक नेटवर्क यही था जो खुल के साथ आया था। और उसी समय जो है अंबानी ने टेक ओवर किया था इसे, news 18 जो ग्रुप था, I B N C N N, इसको टेक ओवर किया था, जिसमें ये आशुतोष और राजदीप सरदेसाई नौकरी छोड़ के भाग गए थे, क्योंकि जैसे ही इन्होंने टेक ओवर किया उन्होंने नौकरी छोड़ दी थी। ये 2014 के समय शुरुआत की बात है उस समय की। वरना आपने बिल्कुल सही कहा, सारा media इनके साथ था। और जब अब तो खैर चैनल्स हैं, खुल्लम खुल्ला सब कुछ चलता है। अखबारों के दौर में तो आप लोग, आपने देखा ही होगा कि किस तरीके से Times of India, Hindustan Times सब इंदिरा गांधी कांग्रेस के सामने नतमस्तक रहते थे। बिरला जी तो राज्यसभा में जाते थे लगातार रेगुलरली
हम्म।
इनसे। तो ये तो एक थोड़ा सा क्या कहते हैं कि मोदी जी ने इन्हीं का जो गेम है वो इन्हीं के खिलाफ चला है कि अगर उन्हें ऐसा लगता है कि media कोई नैरेटिव क्रिएट कर सकता है तो निश्चित रूप से उसका फायदा उठाने की कोशिश मोदी जी ने भी की। और 2019 में तो आपने सही कहा, सारा ग्लोबल media लगा हुआ था खिलाफ, और फायदा हुआ मोदी जी को इससे। बिल्कुल चौकीदार चोर है वाला तो बाहर से ही था, वो जो राफेल वाले मामले में और राहुल गांधी कह रहे थे, वो तो सब वही जो टूल किट ये सोरोस एंड पार्टी है, इन सब लोगों का चलाया हुआ मामला था ये तो। और उसमें सबने मुंह की खाई थी, लोगों ने माना नहीं था।
इस बार भी जो ये
वो दरअसल दरअसल क्या है कि मोदी जी बड़े स्मार्टली काम करते हैं। उन्होंने कहा कि आपको अगर कोई गाली दे रहा है तो आप उसे ऑन कर लो। अब देखिए ना, अभी वो उन्होंने कहा सब, उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल और सब जगह मैं भी चौकीदार, मैं भी चौकीदार, उन्होंने कहा कि यही बना लो, देखते हैं ये कितने हमें चौकीदार चोर है, कहते हैं सारे चौकीदार बन जाओ, देखे कितने चोर हैं। और अभी मोदी जी कहते हैं कि ये तो पार्लियामेंट में भी बोले, हर स्पीच में कहने लगे हैं कि ये कहते हैं कि मोदी तेरी कब्र खुदेगी, इसे भी मोदी ने अपने ऑन कर लिया इसको भी, जो इनका जुमला इन्होंने मोदी जी के खिलाफ चलाया, मोदी जी ने कहा कि हाँ मेरी कब्र खुदेगी, खोद दो तुम। तो मोदी तो इसका फायदा उठाते हैं और ज्यादा। ये ये बात तो मैं कह ही रहा हूँ शुरू से कि अगर आपको ban ही करना है तो आप चैनल को ban कीजिए। अब जैसे मैंने आपको sudhir chaudhary के शो का उदाहरण बताया था कि ब्लैक एंड व्हाइट में तो कोई गेस्ट आते नहीं है, सुशांत सिन्हा का जो प्रोग्राम आता है पाठशाला करके, उसमें कोई गेस्ट नहीं होता, वो किसी को इंटरव्यू नहीं करते कभी भी, तो उनको ban करने का कोई मतलब नहीं है। और ये सब एक बड़ी छोटी सोच है, इस तरह का कभी हमने छोटा लोकल लेवल पे भी नहीं देखा इस तरह का कि media को इस तरह से ban कर दिया जाए। ये तो बहुत छोटी हरकत है इनकी। मैंने आपको कहा भी है कि चार मीटिंग हो चुकी हैं इंडी अलायंस की, अब तक इनसे बस इतना ही काम हुआ कि ये चौदह पत्रकारों को ही बैन कर पाए हैं। बताते तो गए सब सीट शेयरिंग का फार्मूला क्या बना है पश्चिम बंगाल का, क्या बना पंजाब का, केरल में कैसे करेंगे, कुछ तो ये तो बताएँ। हर बार मीटिंग से बाहर निकलते हैं। देखिए अभी एक बड़ा लफड़ा उसमें हुआ, जो इनके कोऑर्डिनेटर्स की जो मीटिंग हुई अभी, उसमें उमर अब्दुल्ला उमर अब्दुल्ला ने फार्मूला सुझाया कि जिस सीट पे जो इस समय विनर है, जो सीट इंडी ब्लॉक के पास है, उसको डिस्कस ना किया जाए, उन सीटों को डिस्कस किया जाए जो इंडी ब्लॉक के पास नहीं है।
जी जी जी। हम्म।
अब उसमें महबूबा मुफ्ती की हालत खराब हो गई कि साहब इस हिसाब से तो हमें एक भी सीट नहीं मिलेगी यहाँ। <laughs> कई और दल नाराज हो गए, बिहार में झगड़ा होने के लिए तैयार हो गया। आरजेडी वालों ने कहा कि यार हमारी भी कोई सीट नहीं है इस तरीके से, तो हम क्या करेंगे, हमें कौन देगा। तो बड़ी विचित्र सी स्थिति है। उमर अब्दुल्ला ने तो अपनी पांच सीटें देखनी है जम्मू कश्मीर की, उन्हें किसी औरों से क्या मतलब है, कुछ भी होता रहे बाकी जगह। तो इन पे कोई बन नहीं पा रही है, कोई माहौल बन नहीं पा रहा है। और ये जो केवल एक आ, मुझे मैं जो मैं आपको बता चुका हूं कि ये ravish kumar एंड पार्टी, इनके जैसे जो लोग हैं, इनकी बनवाई हुई लिस्ट है। और आप तो अभिषेक तिवारी से अक्सर बात करते रहते हो, अभिषेक तिवारी तो साफ बताता है कि ravish kumar टिकट मांग रहे हैं लोकसभा का, बेतिया से या कहीं चुनाव लड़ना चाहते हैं।
हाँ हाँ
उसके भाई जो है दो चुनाव हार चुका है, पांडे जी का भाई, तो वो तो चाहते हैं कि साहब मुझे टिकट दे दिया जाए, और टिकट नहीं दे दिया जाए तो कम से कम इन लोगों का इन चुनावों में media के नाते जो है वो इतना इन्वॉल्वमेंट तो बना रहेगा।
हाँ।
इस तरह के काम तो होते रहेंगे, लिस्ट आती रहेंगी, लिस्ट जाती रहेंगी, ये सब चीजें चलती रहेंगी। ये तो मजा आने वाला है। लोकसभा चुनाव का बिगुल बजा हुआ है। यहाँ पे प्रेस क्लब ऑफ इंडिया है जो दिल्ली में, इसके अध्यक्ष हैं उमाकांत लखेड़ा।
हम्म।
उमाकांत लखेड़ा जो ravish kumar की प्रेस कॉन्फ्रेंस वगैरह कराते रहते हैं। ये लखेड़ा जी जो है वहां वो कोश्यारी साहब की या किन की सरकार थी वहां उत्तराखंड में, उनके सलाहकार बन गए थे, चार पांच साल वहां रहे।
हम्म।
उसके बाद किसी अखबार ने तो इन्हें नौकरी पे रखा नहीं, हिंदुस्तान में शायद कुछ समय के लिए रहे तो उन्होंने कहा कि नहीं भाई अब तो आप पे कांग्रेसी का उसका ठप्पा लग गया है, या पता नहीं कांग्रेस की गवर्नमेंट थी, शायद हरीश रावत की गवर्नमेंट थी जिस समय ये रहे। तो उसके बाद ये कहीं इनको काम तो कहीं मिला नहीं है। एक आशुतोष है, आशुतोष किसी चैनल में तो जा नहीं पाए, ठीक है अपना यूट्यूब चैनल बना लिया सत्य हिंदी डॉट कॉम, तो बड़ा मुश्किल हो जाता है कि डायरेक्ट जुड़ना। लेकिन ravish kumar के लिए अब पूरी आजादी है कि जो काम वो एनडीटीवी में रहते हुए नहीं कर पा रहे थे, अब वो अपना <laughs> यूट्यूब चैनल के माध्यम से आराम से कर सकते हैं। टिकट भी ले सकते हैं, चुनाव भी लड़ सकते हैं, किसी सलाहकार कमेटी में भी बैठ सकते हैं। और जो आपने कही कि अगर ऐसी कोई एडवाइजरी कमेटी बनती है इसकी, तो वो उसमें भी जा सकते हैं वो।
यूट्यूबर्स की ब्लैक लिस्ट तो जारी करना इनके बस की नहीं है सर। यूट्यूबर्स की ब्लैक लिस्ट बहुत लंबी बनेगी, उसमें तो बहुत बड़ा बड़ा तामझाम <laughs> होगा। यूट्यूबर्स का तो ये ढूंढ नहीं पाएंगे। यूट्यूबर्स में तो दोनों ही तरफ के, लेफ्ट वाले भी और राइट वाले भी, भरमार है इस समय। लंबी लंबी लाइन है, चालीस चालीस पचास पचास नाम मिल जाएंगे आपको, उसमें तो बड़ा मुश्किल होगा इनके लिए। और देखिए इस बार मैं आपको, जैसे मैं आपसे शो से शुरू से पहले मैं आपको बता रहा था कि इस बार तो जो है यूट्यूबर्स पे सभी दलों की खासतौर से नजर है कि चैनल्स के बजाय यूट्यूब चैनल्स के माध्यम से जो है पकड़ा जाए, क्योंकि लोगों की जो विश्वसनीयता है चैनलों के मुकाबले यूट्यूबर्स पे ज्यादा है, क्योंकि उनका जो मत है उनका वो स्पष्ट है कि वो इधर राइट और इधर लेफ्ट, उनका क्लियर है। तो जिसको जो पसंद है वो अपना अपने हिसाब से करा रहा है वहां पे। चैनल वालों में तो बड़ा दिक्कत होती है, चैनल में बड़ा मुश्किल होता है ऐसा कर पाना। लेकिन ये सब इंडिविजुअल्स के यूट्यूब चैनल है, यहाँ पे आप कुछ भी कीजिए, आज़ादी है, तो इसलिए उन्हें टारगेट किया जा रहा है, उन्हें पोचिंग की जा रही है उनकी, ये सब चीज़ें चल रही हैं। नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए Bell Icon को प्रेस करें।